नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे tata_Summit दवा के बारे में कि ये दवा कितनी और किस मात्रा में किन किन फसलों में प्रयोग की जा सकती है। किसान भाइयों, tata_Summit ये टाटा रैलीज कंपनी की आती है और इसमें जो टेक्निकल पाया जाता है उसका नाम spinotoram 11.7% sc फॉर्म में पाया जाता है। ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही पावरफुल टेक्निकल होता है। किसान भाइयों, यदि आप बैगन की फसलों में, खासकर बैगन की फसलों में आप देखते होंगे कि इल्लियों का प्रकोप बहुत ज़्यादा होता है, तो इल्लियों की रोकथाम के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका प्रयोग एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से आप घोल बनाकर अपनी बैगन की खड़ी फसल पर छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस ये दवा रस चूसक कीटों के साथ साथ इल्लियों को भी बहुत ही आसानी से मार देती है और बहुत ही लाभदायक दवा है। किसान भाइयों, थोड़ा ये महंगी ज़रूर पड़ती है, लेकिन ये बहुत ही पावरफुल दवा होती है। ये बैगन के अलावा अन्य फसलों में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। जैसा कि हमने बताया, रस चूसक कीटों के साथ साथ ये इल्लियों को भी बहुत अच्छी तरह से कंट्रोल करता है। आप इस दवा को कपास, जूट, गन्ना या अन्य भिंडी है या अन्य किसी भी ऐसी फसलों में जिनमें आप इल्लियों से या सुंडियों से बहुत अत्यधिक परेशान हैं और रसचूसक कीटों का प्रकोप निरंतर बढ़ता जा रहा है और उनकी रोकथाम नहीं हो पा रही है, तो आप एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से आप इसका घोल बनाकर अपनी उस फसल पर छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों, इसका पुनः छिड़काव आप पंद्रह दिन पर कर सकते हैं। यदि आपकी बैगन की फसल है तो उसमें थोड़ा जल्दी छिड़काव करना पड़ेगा आपको, क्योंकि उसमें यदि सुंडियों का प्रकोप बढ़ जाता है तो आपका ज़्यादा नुकसान होगा। किसान भाइयों, बैगन में आठ से दस दिन पर और अन्य फसलों में दस से पंद्रह दिन पर आप इसका दोबारा स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आ, अगली वीडियो आपको इस चैनल के माध्यम से बड़ी आसानी।